जय हिंद। आज कन्हैया कुमार के साथ नई दिल्ली में मारपीट हुई और इस घटना की हम लोग निंदा करते हैं। इसलिए भी निंदा करते हैं कि अगर किसी को लगता है कि राष्ट्र विरोधी तत्व जो है वो चुनाव जीत कर सदन में नहीं बैठने चाहिए, तो हम वोट से उन लोगों को जवाब देंगे और हमें वोट से ही जवाब देना चाहिए, ना कि सड़कों पे हम किसी को मारना पीटना शुरू करें। और बाकी सारा काम जो है वो कोर्ट के जिम्मे छोड़ देना चाहिए। लेकिन लोकतंत्र में सबसे बड़ा खूबसूरती ये है कि हमें एक अधिकार मिलता है, जिस अधिकार का हम लोग सही उपयोग करते हुए गलत लोगों को सत्ता से दूर रख सकते हैं। और हम लोग कन्हैया कुमार को सत्ता से दूर रखने का प्रयास करें, ऐसे ऐसे लोगों को सदन में ना पहुंचने देने का प्रयास करें। उसके जगह पे अगर कोई मारपीट करता है जाके फूल माला पहना के, तो वो गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और इससे जो है कहीं नहीं तो कहीं आ, कुछ लोग जो है इसको मुद्दा बनाएंगे और आ, बहुत सारी चीजें हैं, तो ये सारी चीजें समझने की जरूरत है। आ, केजरीवाल भी जो थे वो सेटिंग करके जो है फिर टमाटर चलवा लेते थे, थप्पड़ चलवा लेते थे, बहुत सारी चीजें हैं। अब इसमें क्या है क्या नहीं है, किन लोगों ने मारा है, किन लोगों ने पीटा है, क्यों मारा है, क्यों पीटा है, वो तो कल सबको सामने आ जाएगा, सबको पता चल जाएगा। लेकिन आज जो घटना हुआ वो गलत हुआ और ऐसा घटना नहीं होना चाहिए, किसी भी हाल में नहीं होना चाहिए। और इस घटना का जितना भी निंदा किया जाए वो कम है। लेकिन कुछ लोगों को लगता है कि ऐसा काम करके जो है वो लोग बहुत बड़ा देशभक्ति वाला काम कर रहे हैं, तो वो गलत है। और प्रिंस कुमार जो आप लिख रहे हैं कि बीजेपी का गुंडा किया है सब, बीजेपी में गुंडा नहीं है सब, गुंडा तो जो है किस पार्टी में है वो सबको पता है। राष्ट्रीय गुंडा दल जो है वो कौन सा पार्टी है वो सबको पता है। तो ऐसा बात मत बोलिए। लेकिन हाँ, मैं कह रहा हूं कि ये जो घटना घटा है वो गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। कन्हैया कुमार के साथ मारपीट नहीं होना चाहिए। कन्हैया कुमार ऐसे भी बेगूसराय में चुनाव हार गए और उत्तर पूर्व दिल्ली से वो ऐसे भी चुनाव हार रहे हैं। आ, उनका लीगल टीम ने जो है मुझे नोटिस दिया है, नोटिस भेजा है, दो दिन के अंदर मुझे जवाब भी देना है। तो हम लोग जो है उस तरीके से, संवैधानिक तरीके से चलेंगे, संवैधानिक तरीके से बात करेंगे, संवैधानिक तरीके से जवाब देंगे, बहुत सारी चीजें हैं। लेकिन ये जो घटना हुआ है उसका कोई भी जो है प्रशंसा नहीं करेगा, आ, उसका कोई भी सपोर्ट नहीं करेगा। हालांकि जिन लोगों ने किया है घटना उनके बारे में अभी पूरी जानकारी नहीं आई है, धीरे धीरे सारी जानकारी आ जाएगी। लेकिन हाँ, बहुत सारे जगहों पे ऐसा भी होता है कि कुछ लोग सेटिंग वेटिंग करके जो है इस प्रकार की घटना जो है चुनाव में करवाते हैं। उनमें से एक केजरीवाल भी थे। अब क्या पता कन्हैया कुमार जी ने सेटिंग करके करवाया होगा। लेकिन जो भी है, इस घटना की निंदा होनी चाहिए और पुलिस जो है निष्पक्ष तरीके से जो है जांच करे और जांच करे और जो भी दोषी है उसके ऊपर कार्रवाई करे। और जितने भी भारतीय जनता दल भारतीय जनता पार्टी के जितने भी सदस्य हैं, जितने भी कार्यकर्ता हैं, वो ऐसा कर ही नहीं सकते, कभी नहीं कर सकते, कभी नहीं, मतलब कभी नहीं कर सकते। एनडीए गठबंधन का कोई भी दल का कोई भी कार्यकर्ता ऐसा नहीं कर सकता है। जिन लोगों ने भी किया होगा वो क्या पता जो है कन्हैया कुमार से सेटिंग करके कुछ पैसे लेके जो है ऐसा किया होगा। इस प्रकार से भी बहुत सारे जगहों पे होता है कि हम अपना दिखाएंगे कि हम इस पार्टी के हैं, फलाना पार्टी के हैं, फलाना पार्टी के हैं, और ऐसा काम करेंगे कि पार्टी ही संकट में आ जाएगा। ऐसा भी बहुत सारे लोग करते हैं, बहुत सारे लोग करते हैं। तो जिन लोगों ने भी किया है, कल तक जो है वो सारी चीजें जो है सब लोगों के सामने आ जाएगा। बस आप लोगों से मैं विनती करना चाहता हूं कि इस प्रकार का घटना को अंजाम देने वाले अगर सोचते हैं कि हाईलाइट हो जाएंगे, तो बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे मुख्यमंत्रियों के ऊपर जूता चप्पल फेंक दिया, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे लोगों के ऊपर स्याही फेंक दिया, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे लोगों के ऊपर हाथ छोड़ दिया। आज तक कभी सुना है वो ऐसे लोगों को हाईलाइट होते हुए, आगे बढ़ते हुए? कभी भी किसी को भी इस प्रकार के लोगों को सुना है आप लोगों ने हाईलाइट होते हुए, आगे बढ़ते हुए? पहचान बनाना है संवैधानिक तरीके से, अपने कर्मों से, अच्छे कर्मों से, अच्छा काम करके जो है पहचान बनाइए, आगे बढ़िएगा। इस प्रकार का काम करके कोई आगे नहीं बढ़ सकता है। सबक सिखाना है तो सबक सिखाइए, और बिल्कुल सबक सिखाया जाना चाहिए, और वोट से सबक सिखाइए। वोट से अगर आ, आ, सबक नहीं सिखाएंगे तो फिर कोई फायदा नहीं। तो सभी राष्ट्र भक्तों को मैं विनती करना चाहता हूं, देश का विकास की बात करने वाले लोगों से विनती करना चाहता हूं, देश के विकास के बारे में सोचने वाले लोगों से मैं विनती करना चाहता हूं कि आप सभी भारतीय जनता पार्टी का साथ दें। टुकड़े टुकड़े गैंग का विरोध होना चाहिए, लेकिन वोट से बहिष्कार होना चाहिए, वोट से विरोध होना चाहिए, इस प्रकार से विरोध नहीं होना चाहिए। राहुल गांधी भी चुनाव प्रचार कर रहे हैं, कन्हैया कुमार भी कर रहे हैं, और भी बहुत सारे लोग इंडी गठबंधन के लोग कर रहे हैं। तो करने दिया जाए उन लोगों को चुनाव प्रचार, वो लोग करेंगे। इस बार तो नरेंद्र मोदी जी 400 पार जा ही रहे हैं। दिल्ली में सातों में से सातों सीट जो है भारतीय जनता पार्टी जीत ही रही है। बिहार में 40 में से उनतालीस प्लस भारतीय जनता पार्टी जीतेगी ही जीतेगी किसी भी हाल में। तो फिर आ, बस भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं से कहना चाहता हूं कि आप लोग अपने काम में लग जाएं और अच्छे ढंग से लग जाए। और जो लोग किसी भी पार्टी को बदनाम करने का प्रयास करते हैं इस प्रकार का काम करके, उन लोगों से मैं कहना चाहता हूं कि आपको भी अमन हिंदू राष्ट्र वाले भाई लिख रहे हैं कि आपको बीजेपी का स्टार प्रचारक देखकर कन्हैया घबराकर बचकानी हरकत कर रहा है। अमन भाई, आपका जरूरत है दिल्ली में, आप जितना जल्दी से जल्दी हो सके आप अपना बैलगाड़ी लेके दिल्ली में आए, यहाँ पे जरूरत है आपकी। और बस मैं विनती करना चाहता हूँ कि संवैधानिक तरीके से काम हो और अच्छे नेताओं को वोट दे के जो है जिताया जाए, भारतीय जनता पार्टी को जिताया जाए। और बहुत सारे लोग कमेंट लिख रहे हैं, पूर्वी चंपारण में चीनी मिल जो बंद है उस चीनी मिल पे आप लोग आवाज कब उठाएंगे भैया? बिल्कुल उस पे आवाज उठाया जाएगा, क्यों नहीं आवाज उठाया जाएगा? जब वहां पे आते हैं, वीडियो हम लोग बनाते हैं, तो आप कहाँ रहते हैं? आप तो गायब रहते हैं भैया चंदन कुमार, आप तो खुद वहां पे नहीं रहते हैं। हमने तो बहुत सारे चीनी मिल के लिए वीडियो बनाया, ये चीज है। तो बस मैं विनती करना चाहता हूं आप लोगों से कि इस प्रकार का कुकर्म करने वाले, इस प्रकार का गलत काम करने वाले लोगों का किसी भी प्रकार से समर्थन नहीं होना चाहिए। और हाँ, भारतीय जनता पार्टी 400 पार जा रही थी और 100% narendramodi जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे और दिल्ली के सातों में से सातों सीट पे जो है भारतीय जनता पार्टी जीतेगी और पूरे देश में 400 प्लस जो है एनडीए गठबंधन जाएगा। बस इसके लिए प्रयास किया जाए और पूरा जो जी तोड़ से दो चरण का चुनाव बचा हुआ है, आ, पिछला आ, तीन चरण का चुनाव अभी बचा हुआ है, 20, 25 और 1 तारीख को चुनाव होने वाला है। और चार चरण में हम लोग जो है 250 प्लस सीट आ, मतलब कि जीत चुके हैं। बाकी जो तीन चरण बचा हुआ है उसमें जो है हम लोग और प्रयास करेंगे और 400 पार हम लोग जरूर जाएंगे। और कन्हैया कुमार जैसे लोगों का बहिष्कार जो है होना चाहिए, लेकिन वोट से होना चाहिए। जय हिंद।